आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ex team soul, team omega, team carnival esports, whatever you want to call them. आप बताइए कमेंट सेक्शन में कि आप किसे ज्यादा पसंद करते थे, पुरानी team soul या नई team soul को। एंड चलिए लेट्स बिगिन द वीडियो। तो हाल फिलहाल में बहुत सारे टूर्नामेंट्स हुए, जिनमें से दो मेजर टूर्नामेंट अच्छे प्राइस पूल के थे, एपीएल एंड टीडब्ल्यूबी। दोनों में ही तुम्हें जीतती दिखी है कौन सी team, team omega. Even TWOB के आज के दिन यानी कि लास्ट डे के अंदर तो लगातार तीन चिकन्स हैट्रिक भी मारी है team omega ने, इरांगल, मिरामार और सनहॉक तीनों ही मैचेस में। भाई team omega ने बहुत अच्छा गेम खेला बच्चों, लेट्स डाइव इनटू इट और देखते हैं कि क्या-क्या चीजें की गई थी, क्या बेहतरीन स्ट्रैटेजी चली गई थी team omega की तरफ से। अब अगर तुमने मेरी पुरानी वीडियो देखी है तो उसमें हमने godlike की स्ट्रैटेजी को डिस्कस किया था कि कैसे डे वन के अंदर वो बहुत ज्यादा एच टू एच खेल रहे थे, जिसकी वजह से अच्छा नहीं खेल पाए, बट डे टू के अंदर they were playing more on the centre side और एग्रेसिवली। वही सेम चीज तुम्हें देखी कहीं ना कहीं team omega की भी। भाई वो डे वन से बहुत ज्यादा एग्रेसिवली एंड सेंटर के अराउंड खेलते हैं। Even look at this one, गटका उतरे वहां से अपनी लूट कंप्लीट की, सीधा कहां है सर्कल के सेंटर पे। एंड इफ यू थिंक ये सिर्फ एक बार हुआ और तुक्के से हुआ तो रुको मैं तुम्हें और सर्कल्स दिखाता हूं। अब देखो ये मिरामार का मैच है जहां पे तुम्हें team omega अगेन सेंटर के अराउंड खेलती दिखाई देगी। दैट मींस कि सेंटर के आसपास जहां भी कंपाउंड मिल रहे हैं, जहां भी जगह मिल रही है, ये टीम उन कंपाउंड को पकड़ के बैठ जाती है। अब ये तो बात होगी इनिशियल सर्कल्स की जहां पे टीम सेंटर के अराउंड जाती है और जल्दी रोटेट करती है। Now let's see how they are playing Erangel और मिरामार के एंडिंग सर्कल्स के अंदर। अगर तुम यहां पे ध्यान दो तो तुम देख सकते हो कि स्टेज नंबर सिक्स चलता हुआ दिख रहा है और तुम्हें एज के अराउंड दिख रही है team omega अगेन। अब यहां पे तुम बस जिस तरीके की बैटल्स हो रही है ना उसके ऊपर ध्यान देना एंड कोऑर्डिनेशन देखना। तुम्हें team omega के कभी भी इनिशियल फेज में बहुत ज्यादा फिनिशर्स नहीं दिखेंगे, सिर्फ दो फिनिशर्स हैं। देख रहे हो कितना छोटा चिकन बनेगा। बट अब यहां से ये फिनिशर्स बटोरना शुरू करते हैं, क्योंकि अब तुम कंपाउंड का एरिया देखो कितना ज्यादा अच्छा है। यहां से ओमेगा के पास पूरा का पूरा एंगल है, यहाँ पे बाकी प्लेयर्स के पास पूरा एंगल है। ये देखो अंडरडॉग नंबर टू यहां से स्पेस दे रहा है। सो ये एंगल्स देखो कितने अच्छे हैं, सारी की सारी टीमें सर्कल के बाहर है, इनके पास सिर्फ हार्ड कवर्स का तुम्हें एडवांटेज मिलेगा। अब ये देखो यहाँ पे पूरी की पूरी team omega कवर के अंदर बैठी है, कंटेनर्स हैं सामने, तुम्हें यहाँ पे डब्बे दिख जाएंगे। और अब यहाँ पे what they can do is they can directly you know go for the nades. Damage Omega दे रहा है, नेड्स यहाँ पे हेक्टर, जिनिस हेक्टर बेसिकली नेड करता दिख रहा है, पूरा का पूरा एरिया इनके कंट्रोल में आता दिख रहा है। सो दैट्स द ब्यूटी कि अगर तुम सर्कल के एज के अराउंड, मतलब सर्कल जब एंड हो रहा होता है, पांचवा छठा सातवां फेज होता है, वहां पे तुम एक एज का कंपाउंड वाला एरिया पकड़ लो तो तुम सारी की सारी टीम्स को क्लियर कर सकते हो। They don't need to do anything else, बस यहाँ पे ग्रेनेड्स का स्पैम करना है, लो खुद ही प्लेयर समाप्त हो गए, तीन फिनिशेस आ गए। अब बस तुम देखो कि ऐसे करते करते कितना एक बड़ा गेम बन जाएगा। जहां पे ये टीम इनिशियल फेज में बिल्कुल फिनिशेस पे नहीं थी, वहां पे देखो अभी चार पांच फिनिशेस आने शुरू हो चुके हैं। So that's how you play कि तुम इनिशियली सर्कल का सेंटर पकड़ लेते हो और फिर जैसे जैसे सर्कल छोटे होते हैं तुम एज पे खेलते हो। नहीं यकीन आ रहा, लेट्स वॉच मिरामार का मैच अगेन। हमने मिरामार पे देखा था कि सेंटर की रोटेशन थी, सेंटर का सर्कल था। अब देखो एंडिंग गेम जहां पे शुरू होती है, पांचवा फेज खत्म हो रहा है। अब देखो कहां पे position, look at this, look at this, सारी टीमें कहां पे, सब ओपन है बैठे, everyone will be coming from open. यहां पे एक छोटे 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 कवर है, ये आपस में थर्ड पार्टी फाइट्स लेंगे।
आपस में बैटल्स करेंगे और इसका फायदा थर्ड पार्टी पे कौन उठाएगा? Team omega. क्यों? क्योंकि इनके पास पूरा पूरा ये कंपाउंड का एरिया है और सर्कल का पूरा एडवांटेज है। तो ओमेगा जब भी खिलाता है, ओमेगा इन चीजों पे बहुत ध्यान देता है कि भाई वो सबसे पहले कंपाउंड के एरियाज को प्रायोरिटाइज करें। और अभी भी अगर तुम इस गेम में देखो ना, look at the number of finishes, okay ये देखो, look at the number of finishes. भाई पांचवा फेज है, कितना फिनिश है? एक फिनिश। इनिशियल फेज में godlike बहुत ज्यादा तुम्हें गन फाइट्स के अंदर जाती दिख रही थी, वो चीज तुम्हें कहीं ना कहीं team omega नहीं करती दिख रही है। वो बहुत आराम से सर्वाइवल फोकस रखते हैं गेम को, सेंटर के राउंड खेलते हैं, एंडिंग सर्कल्स में कंपाउंड का एरिया पकड़ के बैठ जाते हैं, टीम्स को आने देते हैं, देन वो फाइट्स के अंदर जाते हैं। और कोऑर्डिनेशन भी देखो तुम कितना खूबसूरती से किया जाएगा। I will show you what happened in Sanhok also. अब रूटर वाली क्लिप मैं ज्यादा बड़ी नहीं रख रहा बिकॉज तुम देखो क्वालिटी थोड़ी सी 480 तक ही है मैक्सिमम, तो तुम्हें ज्यादा अच्छी दिखेगी नहीं, बट मैं समझा दे रहा हूँ। यहाँ पे भी तुम देखोगे तो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन का काम हुआ है। यहाँ पे एक प्लेयर को डाउन किया था ऑटोबॉट्स के नियो ने, उसका बाद ओमेगा जाता है सीधा ड्राइव के साथ, ओमेगा यहाँ पे नॉक हो गया। अब बच्चे यहाँ पे सिर्फ दो प्लेयर्स है, रिवाइवल देने की कोशिश शैडो कर रहा है, अब स्मोक के अंदर है ओमेगा। यहाँ से देखना हल्का सा बाहर निकलेगा कभी, एक एनिमी साइड लगानी है, देखो एक एनिमी साइड लग गया कि भाई यहाँ पे बंदे बैठे हैं। अब बाकी इसके टीममेट्स पीछे आएंगे, एक बंदा रिवाइवल देगा, एक बंदा बैक चेक करेगा और एक बंदा ग्रेनेड्स डालेगा। Look at this, exact moment pause किया, ये देखो मिनी मैप पे एक बंदा बैक चेक कर रहा है, एक बंदा कवर फायर दे रहा है और एक बंदा रिवाइव कर रहा है। This is how you play with coordination. यही वो चीज है जो कि team omega को बाकी टीमों से अलग बनाती है। इतने टाइम से साथ में खेला एंड इतने टाइम से स्टिक भी किया। बाय द वे अभी हाल फिलहाल में टीम एक्सपार्क में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। टीम एक्सपार्क का भी हमें एक प्रॉपर नया रोस्टर फॉर्म होता हुआ दिखा है जो कि है Dream, Spragod, Ninja and Sarang. If you want me to analyze this roster, if you want me to make a video on this particular roster, do tell me in the comment section. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।